Children, how are you? आज हम पढ़ने वाले हैं Maharashtra Board English 3.2 lesson name compere a programme. Okay children, तो प्लीज़ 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 हमारे वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। बहुत बेहतरीन चैप्टर मैं आज कराने वाली हूँ, ठीक है बच्चों। तो चलो शुरू करते हैं। compere a programme का मतलब क्या है पहले हम ये समझ लेते हैं। ओके बच्चों, मतलब किसी भी प्रोग्राम की तैयारी करना, ठीक है, अरेंजमेंट कैसी उसकी होती है, ये चीज़ हमें इस चैप्टर में क्या सीखना है बच्चों, किसी भी प्रोग्राम की तैयारी कैसे होती है, क्या क्या किया जाता है, जैसे कैसे आप लोग का एनुअल डे, आप लोग का अलग अलग फंक्शन होता है स्कूल में, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं, तो उसका अरेंजमेंट कैसे होता है। <clears throat> सॉरी, <clears throat> अब शुरू करते हैं। हाँ, getting ready for a programme, programme के लिए तैयार होना। चलो, good morning friends, it is a pleasure for me to welcome you all to this festive occasion. बच्चों, पहले तो किसी भी प्रोग्राम की शुरुआत होती है तो एक होस्ट होता है जो होस्ट करता है, सबका वेलकम करता है, सबके बारे में बताता है, वो सारी चीज़ें होती है प्रोग्राम में सबसे पहले। तो इसमें वो होस्ट क्या बोलता है कि good morning friends, it is a pleasure for me to welcome you all to this festive occasion बोलता है, सबको विश करते हुए गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स बोलता है। वो ऐसा करके बोलता है कि इस फेस्टिव ओकेजन, फेस्टिव मतलब बहुत जॉयफुल, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत आनंद देने वाली जो ओकेजन, ये जो उत्सव है, ये इस पे मैं आप सबका मतलब वेलकम करता हूँ। ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि मैं आप सबका इस ऐसे फेस्टिव ओकेजन पे वेलकम करता हूँ। ठीक है बच्चों, प्लीज़ टेक योर सीट्स, कृपया अपना सीट ग्रहण करें, मतलब अपना सीट, आप सब अपने अपने सीट पे आ जाओ, बैठ जाओ। मैं request you to keep your mobile switched off और ऑन साइलेंट मोड। मैं आप सबका रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब लोग अपने अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दें या फिर साइलेंट मोड पे रख दें। कोई प्रोग्राम शुरू होता है तो हम ऐसा करते हैं ना, ताकि हम प्रोग्राम का एंजॉय कर सकें, हम प्रोग्राम को देख सकें अच्छे से। कोई फ़ोन आ गया तो हम क्या करेंगे, हम बात करने लगेंगे, तो हम कैसे एंजॉय करेंगे प्रोग्राम का। तो वैसे ही यहाँ पे वो होस्ट बोल रहा है सबको, ठीक है। Let us ring in to the merry mood of youthful creative. देखो बच्चों, let us ring in to the merry mood of youthful creative expression and forget our preoccupations and ringtones for the time being. यहाँ पे इसका मतलब ये है बच्चों कि आप लोग जो है अपने अपने मोबाइल का, ठीक है, देखो यूथफुल क्रिएटिव एक्सप्रेशन, आप लोग क्या करना है आपको यहाँ पे, let us ring into the merry mood, आप सब बहुत ही प्रसन्न मूड में हो जाओ ऑफ यूथफुल क्रिएटिव एक्सप्रेशन। ये जो अभी यहाँ पे जो बहुत एनर्जेटिक, बहुत ही बहुत ही मतलब क्रिएटिव एक्सप्रेशन जो अभी यहाँ पर होंगे ना, उसमें आप मतलब उसको उसका एंजॉय करना और भूल जाओ क्या और प्री ऑक्यूपेशंस, जो आपने पहले का काम सब छोड़ के आए हो, मतलब जो आपका जो काम धंधा जो भी आपका रहा है, कि ऐसा नहीं कि बार बार कॉल आने लगे कि ये हुआ वो हुआ, तो आप, आपका ध्यान ऐसा नहीं रहना चाहिए कि मैं वो काम छोड़ के आया हूँ तो अब यहाँ पे प्रोग्राम देख रहा हूँ, आपका ध्यान उधर लगा रहेगा तो आप कैसे ये प्रोग्राम का एंजॉय करोगे। इसके लिए आप फॉरगेट, भूल जाओ वो सारी चीज़ को, ठीक है। जो भी आप काम कर रहे थे, प्री ऑक्यूपेशंस का मतलब होता है बच्चों पहले का काम जो भी आप कर रहे थे ना उसको सब भूल जाओ, ठीक है। और प्रोग्राम के टाइम तक आपने जो अपना है रिंगटोन वगैरह सब कुछ मतलब बंद ही रखो आप, ओके। समझ आ रहा है आप लोग को? चलो नेक्स्ट शुरू करते हैं। Arrival of the dignitaries. Dignitaries मतलब बच्चों होता है चीफ पीपल, मतलब बहुत वीआईपी लोग, बहुत ही मतलब चीफ गेस्ट, ठीक है। तो अब यहाँ पे उन लोग का आगमन होता है। अराइवल मतलब उन लोग का आगमन होता है, मतलब वो लोग अभी आएंगे, ठीक है। वो लोग आते हैं तो क्या होता है, क्या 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 अनाउंस किया जाता है, वो सारी बातें हम इस पैराग्राफ में देखेंगे। I am happy to announce that the dignitaries have arrived. Host तब इसके बाद बोलता है ना, जब चीफ गेस्ट लोग आ जाते हैं तो होस्ट बोलता है मैं आप सबको अनाउंस करते हुए बहुत खुश हूँ कि हमारे चीफ गेस्ट आ चुके हैं। I request you all to be seated. मैं आप सबका रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब लोग सीट ग्रहण कर लें, मतलब बैठ जाएं आप लोग। I request our head girl Miss Shubhada Murarka to escort the dignitaries to the dais. अब यहाँ पर क्या है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ हमारे जो हेड गर्ल मिस सुभाडा मुरारका हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो डेज मतलब बच्चों होता है स्टेज, ओके, डेज मतलब स्टेज होता है, ओके बच्चों। तो मैं अपनी हेड गर्ल मिस सुभाडा मुरारका से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो चीफ गेस्ट को स्टेज पर ले आए, ओके। जो चीफ डिग्नेटरीज मतलब मैंने बताया ना सब वीआईपी लोग, ठीक है, चीफ गेस्ट लोग जो हैं उनको ये एस्कॉर्ट मतलब लाए, ठीक है, ब्रिंग मत, एस्कॉर्ट मतलब ब्रिंग, उनको लाए स्टेज पे, ओके बच्चों, समझ में आ रहा है ना। चलो नेक्स्ट, अगर आपको कोई और चैप्टर समझना है तो आप उसको बता सकते हो कि हमें ये चैप्टर नहीं समझ में आता है तो मैं वो भी वीडियो बना दूंगी, क्योंकि मैं अक्सर करके नाइन्थ और टेंथ का बनाती हूँ बच्चों, और english स्पीकिंग का। चलो आ, हाँ, commencement of the programme, okay, commencement of the programme. Commencement मतलब क्या? मतलब स्टार्टिंग। अब प्रोग्राम की स्टार्टिंग हो रही है, तो चलो उसमें क्या होता है जब प्रोग्राम की स्टार्टिंग होती है तो honourable chief guest of today's function and an artist of great renown Shri, Shri कौन? श्री चतुर्द चातुर्दत्ता दीवान।
ओके, अब देखो, अब जब प्रोग्राम शुरू होता है तो सब चीफ गेस्ट का और जो जो मेहमान आए रहते हैं, गेस्ट जो रहते हैं, उनके बारे में परिचय दिया जाता है ना, उन, उन, उनसे उनको मतलब इंट्रोड्यूस कराया जाता है, उनकी बातों को मतलब वो कौन कौन आया है ये सारी बातें इंट्रोड्यूस कराया जाता है ऑडियंस से, ठीक है। तो अब वही यहाँ पे होस्ट बोल रहा है, honourable chief guest of today's function, आज के फंक्शन के सम्माननीय चीफ गेस्ट जो मुख्य अतिथि हैं वो, और an artist of great renown, और एक कलाकार, ठीक है, एक कलाकार जाने माने, रिनोन मतलब एकदम जाने माने, बहुत मतलब उनको सब लोग जानते हैं, ग्रेट रिनोन, ठीक है, बहुत जाने माने कलाकार कौन, श्री चातुर दत्ता दीवान, उनकी बात हो गई, मतलब बड़, बहुत बड़े कलाकार थे, ठीक। अब आ गई बात प्रेसिडेंट की, कौन से president, president of Balanand education society, okay. अच्छा, ये बात हो रही है बच्चों, ये देखो, चलो हम फिर से बता देते हैं। Honourable chief guest of today's function and an artist of great renown Shri Shri देखो Shri Chaturdatta Diwan, president of Balanand educational society, ठीक है। श्री अवधूत, सबका नाम यहाँ पे अलग अलग है। ऑनरेबल चीफ गेस्ट कौन है सबसे पहले, श्री चातुर्दत्ता दीवान, ये तो आप लोग जान गए। अब president of Balanand education society का कौन है, श्री अवधूत पाठक। और हमारे principal doctor Ajinkya Parakhi, okay, Ajinkya Parakhi. Vice principal कौन, डॉक्टर शाइला सिंह। और, और कौन, all our invited guest, parents, teachers and my dear friends. On behalf of Balanand Vidyalaya I extend a hearty welcome to you all. मतलब बच्चों देखो, सबका जो जो नाम है, सबका यहाँ पर पहले तो चातुर्दत्ता दीवान का, ठीक है, उनको, उनको उन्होंने मतलब बोला, फिर प्रेसिडेंट ऑफ बालानंद बोला गया, अवधूत पाठक जो हैं वो, फिर उनके जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर अजिंक्य पराखी, और फिर वाइस प्रिंसिपल जो हैं डॉक्टर शाइला सिंह, प्लस उनके साथ साथ कौन कौन और जो सब गेस्ट आए हुए हैं वो, और पेरेंट्स, टीचर्स सब, और मेरे डियर फ्रेंड्स, आप सबका मैं हमारे बालानंद विद्यालय की तरफ से आप सबका मैं दिल से वेलकम करता हूँ। समझ में आया आप लोग को? We have gathered here for the inauguration of our school art festival. हम सब यहाँ इकट्ठा हुए हैं हमारे स्कूल का क्या उद्घाटन, किस चीज़ का, आ, ये आर्ट फेस्टिवल, हमारे स्कूल का जो आर्ट फेस्टिवल है उसके इनॉग्रेशन में, उसके उद्घाटन के लिए हम सब यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। मतलब इनके स्कूल में एक आर्ट फेस्टिवल है, उसका जो आज उद्घाटन होने वाला है, उसी के लिए ये प्रोग्राम किया गया है। अब, अब इन लोग का वेलकम हो गया। अब क्या स्टेज पे हो, होने वाला है? लाइटिंग द लैम्प। देखो बच्चों, जब कोई प्रोग्राम शुरू होता है तो आ, हम बाद में पहले क्या करते हैं, शुरुआत में हम लैम्प जलाते हैं, मतलब भगवान का प्रार्थना करते हैं। इसके बाद फिर क्या-क्या प्रोग्राम उसके अंदर है वो हम स्टेप बाय स्टेप करवाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, लैम्प जल रहा है, लैम्प जलेगा अभी स्टेज पे। कैसे, अभी देखो, let us begin this auspicious occasion with something symbolic of knowledge and learning. हमें हमारे होस्ट बोलता है कि हमें हमारे आ, ये क्या नाम है इसका, हमारे ऑस्पिशियस, ऑस्पिशियस मतलब शुभ, हमारा जो शुभ मौका है, बहुत ही अच्छा अवसर है, इसका शुरुआत हम करेंगे किससे, समथिंग जो नॉलेज का, नॉलेज मतलब ज्ञान, ज्ञान और सीख का जो सिंबल है, मतलब जो इसका प्रतीक है, उससे हम इसका हम शुरुआत करेंगे। तो बच्चों आपको पता है ना, नॉलेज का सिंबल तो लाइट होता है, लैंप होता है, अर्थन लैंप होता है, दिया होता है जिसको बोलते हैं दिया, दीपक, क्योंकि उसकी उजाला दूर तक फैलती जाती है। आई बात समझ में? तो हम मतलब दिया जला के शुरुआत करने वाले हैं। इसका मतलब यहाँ पे इनडायरेक्टली बोला गया है कि हम दिया जला के अपने इस प्रोग्राम का शुरुआत करेंगे, ठीक है बच्चों। एंड फॉर दिस, और इसके लिए क्या करना है, I would like to request all the honourable members on the dais to kindly light the traditional lamp and offer prayers. और इसके लिए I would like to request, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा ऑल द ऑनरेबल मेंबर, जितने ऑनरेबल, जितने सम्माननीय लोग यहाँ पर आए हैं, प्लीज़ वो आ जाएं स्टेज पे और ये ट्रेडिशनल लैम्प जलाकर प्रार्थना करें, ठीक है। ट्रेडिशनल लैम्प मतलब, ट्रेडिशनल मतलब जो पारंपरिक लैम्प होता है, पारंपरिक लैम्प तो हमारा दीपक ही होता है, ठीक है, उसको जलाएं और प्रार्थना करें। नेक्स्ट सब लिख लेते हैं। Friends look at the amazing quality of this lamp. दोस्तों इस अमेजिंग क्वालिटी को देखो, जो लैम्प का जो अमेजिंग बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी जो इस लैम्प की होती है वो आप देखो क्या है इसमें। When it not only does it carry the tremendous, tremendous मतलब बच्चों भयानक, ठीक है, carry tremendous potential to break the darkness of the night. ये जो है ना बच्चों, पोटेंशियल मतलब होता है क्षमता, उसकी कैपेसिटी, ठीक है। तो सुनो, व्हेन इट, ये जो है ना, ये जो लैम्प जलती है इसकी क्या खासियत है, यहाँ बताया जा रहा है कि ये सिर्फ जो है मतलब रात के अंधेरे को ही नहीं तोड़ता है, मतलब रात के अंधेरे को ही नहीं ख़त्म करता है, बल्कि leaves way for a thousand other lamp to be lit from its flames. बल्कि अपनी फ्लेम से, अपनी फ्लेम, अपनी आग से वो और भी थाउजेंड्स ऑफ लैम्प को वो जलाता है। मतलब आगे की, मतलब कड़ी आगे चलती जाती है, वो चेन आगे चलता जाता है। मतलब ज्ञान अगर एक जन को हो गया, अगर वो बांटे सबको तो सब लोग ज्ञानी हो जाते हैं ना। ये बात यहाँ पर छुपी हुई है। आई बात समझ में? Likened to the lamp is knowledge. Lamp जलाना क्या है? नॉलेज है, मतलब नॉलेज की तरह है। आई बात समझ में? जैसे हम, जैसे अभी हम, मैं आपको बता रही हूँ, समझा रही हूँ, तो आप समझ जाओगे तो ये वीडियो अपने फ्रेंड को शेयर कर दोगे, उसको समझ में आ जाएगा, या फिर आप खुद ही समझा सकते हो उसको, समझ बता रही है। ये बात यहाँ पर है। नॉलेज टू स्प्रेड्स लाइट, ज्ञान भी क्या करता है बच्चों? प्रकाश करता है। आई बात समझ में? इट नाइदर डिवाइड्स, ये न तो डिवाइड होता है, नॉर सब्ट्रैक्ट, न तो घटता है। इट ओनली एड्स, ये बस जुड़ता है और मल्टीप्लाइज होता है। ठीक है, जैसे टू मल्टीप्लाई करते हो आप, टू टू ज़ा फोर, कैसे मतलब डबल से होता जाता है। आई बात समझ में? Miss Anagha Bhatia of standard seventh and her group will now sing the school song. अब इसके बाद लाइट वाइट जल गई। अब इसके बाद क्या बोला जा रहा है कि स्टैंडर्ड सेवन्थ की मिस अनागा भाटिया ये अपने ग्रुप के साथ यहाँ पर स्कूल का सॉन्ग गाएंगी। ठीक है, अब वो गाना वाना चल चला। Welcome and introduction of the guest. अब जो गेस्ट लोग आए हैं ना, उनका उनका क्या हो रहा है, वेलकम हो, होगा अभी इसमें, और उनका इंट्रोडक्शन होगा कि वो कौन कहाँ पर है, किस पोस्ट पे है, क्या करता है, वो चीज़ें। ठीक है, ऑडियंस को ये बताया जाएगा। तो अतिथि देवो भव, मतलब जैसा कि आपको पता है कि हमारे देश में क्या होता है, मेहमान जो है भगवान का दर्जा दिया जाता है, भगवान मेहमान को भगवान बोला जाता है। ठीक है, our Indian culture regards guest as gods. हमारे इंडियन कल्चर में हमारे मेहमान को गॉड का दर्जा दिया गया है। Let us welcome and honour our distinguished guests. देखो, लेट अस वेलकम, हमें वेलकम करना है अभी, हम वेलकम मतलब करने दो हमें, क्या वेलकम और सम्मान करना है हमारे डिस्टिंग्विश जो अलग अलग गेस्ट आए हुए हैं उनके बारे में। ठीक है, फ़र्क बताना है कौन क्या है क्या है। ठीक है, it is indeed our proud privilege to have amidst us very eminent personality from the field of art and culture, renowned artist. चलो पहले यहाँ तक कर लेते हैं हम लोग। It is indeed a proud privilege, मतलब बच्चों इट इज़, ये मतलब वास्तव में हमारे लिए क्या है, प्राउड प्रिविलेज, हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है, हमारे लिए बहुत ही प्रिविलेज मतलब होता है जैसे हम बोलते हैं ना कि एकदम बहुत विशेष अधिकार है, ठीक है। तो इट इज़, हाँ, it is indeed our proud privilege to have amidst us a very eminent personality, मतलब हमारे बीच ऐसी पर्सनालिटी आई हुई है। एमिनेंट मतलब बच्चों बहुत फेमस, बहुत मतलब वीआईपी लोग आए हमारे बीच, ठीक है। और इस कहाँ पे, field of, field of art and culture, ठीक है। हमारे यहाँ, यहाँ पर ऐसे वीआईपी लोग आए हैं, फ्रॉम द, कहाँ कहाँ से आए वो, वो field of art and culture, renowned artist, ठीक है। मतलब वो ब-, वो देखो कोई कलाकार है, कोई बहुत स-, किसी अलग संस्कृति से है, बड़े जाने माने कलाकार हैं, a painter of international repute, international level पे कोई पेंटर है, and proud recipient of many prestigious awards, और इन लोग को बहुत ही सम्माननीय बहुत सारे रेसिपिएंट मतलब प्राप्त हुए हैं, रिसीव्ड किए हैं ये लोग अवार्ड्स, बहुत सारे प्रेस्टिजियस मतलब बहुत ही ऑनरेबल अवार्ड्स इन लोग मतलब इनको मिला है। President of Kalaranjan academy Shri Chaturdatta Diwan, वो कौन है? अब ये, ये इतना बड़ा इंट्रोडक्शन किसका कराया गया? प्रेसिडेंट ऑफ कलारंजन एकेडमी के हैं वो, नाम है श्री चारुदत्ता दीवान। इनका इंट्रोडक्शन कराया गया है बच्चों कि ये बड़े जाने माने कलाकार हैं, पेंटर हैं, क्या क्या हैं, बहुत इनको अवार्ड्स वगैरह मिला है। ये सारी बातें चारुदत्ता दीवान के बारे में हुई। अब देखो, I would request our principal to welcome him, मैं अपने प्रिंसिपल से मतलब रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि, कि क्या करे वो, वो उनको बुलाए स्टेज पे by offering a token of our love and appreciation, मतलब उनको स्टेज पे टोकन मतलब बच्चों होता है गिफ्ट, ठीक है, प्यार का तोहफा, प्यार का तोहफा और अप्रिसिएट करे उनको, ऐसा मतलब स्टेज पे वो आए, प्रिंसिपल उनको बुलाए, वेलकम करे उनका। Books, two volumes of cherished lives of great artist. देखो टू वॉल्यूम्स मतलब टू वॉल्यूम्स मतलब दो ग्रुप में, ठीक है। कौन सा बुक है? Cherished lives of great artist, ये बुक है, उसको ये दो वॉल्यूम में है, ठीक है। ये बुक के साथ मतलब वो आए, मतलब वो बुक उन वो जो महान वो जो कलाकार है उनको देने के लिए, ठीक है। हमारे प्रिंसिपल मतलब आए ये बुक के साथ, ये बुक उनको वो दे स्टेज पे। We are offering books because flowers might perish, perish मतलब बच्चों मुरझा जाना, खराब हो जाना, नष्ट हो जाना, ठीक है। But books can stay forever. हम ऑफर कर रहे हैं बुक देने के लिए क्योंकि फ्लावर्स अगर हम जो बुके लोग देते हैं ना बुके, तो वो क्या होता है, वो मुरझा जाता है, ख़राब हो जाता है, पर बुक, पर बुक क्या होता है, वो हमेशा के लिए रहता है। Thank you sir. Okay, I would now request the convener of this art.
festival. मैं इस कॉन्वेनर मतलब बच्चों होता है जो इसका जो मैनेजमेंट किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा इस आर्ट फेस्टिवल के जो मतलब मैनेजर हैं, जो इसको इन्होंने मतलब अरेंज किया है, उनका मैं रिक्वेस्ट करूँगा for our art teacher respected Miss Shilpa Sanghani to welcome the beacon of our institution. Beacon मतलब होता है प्रकाश डालना, ठीक है, लाइट ऑन बोलते हो ना, you please light on this topic, through light on this topic बोलते हो ना। मतलब क्या है यहाँ पर, मैं अपने इस जो जिन्होंने अरेंज किया है वो हमारे टीचर हैं, हमारे बहुत रिस्पेक्टेड टीचर हैं मिस शिल्पा संघानी, उन वो उनका हम यहाँ पर वेलकम करते हैं। ये क्या करें, the beacon of our institution मतलब हमारे इंस्टीट्यूशन कौन सा, the president of Balanand academy के बारे में वो क्या करेंगी, थोड़ा सा दो शब्द कहें, मतलब इंट्रोड्यूस कराएँ, ठीक है, मिस्टर अवधूत पाठक। ये देखो मैं फिर से आपको बताती हूँ। देखो आई वुड नाउ रिक्वेस्ट, मैंने आपको बताया कि अब मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा किसका, जो अरेंज किया है इन्होंने, ये कला का जो फेस्टिवल है अरेंज किया है, वो हमारे teacher, our art teacher respected Miss Shilpa Singhani, Shilpa Singh Sanghani to welcome. अब वो वो वेलकम करे, ठीक है, किसका वो वेलकम करे, वो मतलब हमारे जो आर्ट का जो अरेंज किया है जो टीचर है ना, वो बुलाएंगी हमारे president of Balanand academy mister Avadhoot को, वो आए और कुछ दो शब्द बोले। आई बात समझ में? I would now request our school captain and cultural in charge Miss Subhada Murarka to welcome our ever inspiring dynamic principal doctor doctor Ajinkya Parakhi sir. देखो अब मैं वेलकम करूं, अब मैं आई नो मतलब मैं अभी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा किसका, हमारे जो स्कूल के कैप्टन एंड <clears throat> कल्चरल इंचार्ज हैं, जो मतलब ये जो काम ये सब जो प्रोग्राम हो रहा है इसके इंचार्ज है, मालिक है कौन, मिस सुभाडा मुरारका। मैं इनका वेलकम करना चाहूँगा। I now request our school captain, हाँ ठीक है, कि ये आए और ये वेलकम करे किसका, our ever inspiring dynamic principal, ठीक है, मतलब ये इंचार्ज सुभागा मुरारका आए और हमारे जो बड़े डायनेमिक प्रिंसिपल हैं, बहुत एनर्जेटिक, बहुत इंस्पायरिंग हमारे जो प्रिंसिपल है ना डॉक्टर अजिंक्य परार पराखी सर, उनको वो स्टेज पे बुलाए, मतलब वो आए, वो कुछ बात बोले यहाँ पे।
Our enthusiastic vice principal will be welcomed by Miss Anagha Bhatia. अब अब देखो हमारे जो इंथ्यूसिस्टिक मतलब बच्चों होता है बहुत ही एनर्जेटिक, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो वो क्या करना है उनको, कहाँ पर थे हम लोग, हाँ, vice principal will be welcome, vice principal का वेलकम किया जाएगा किसके द्वारा, मिस अनाघा भाटिया के द्वारा, ठीक है। थैंक यू डियर अनाघा। अब वो टीचर आई होंगी वाइस प्रिंसिपल, तो उन्होंने बोला होगा थैंक यू डियर अनाघा, ठीक है। अब देखो बच्चों, इंट्रोडक्टरी स्पीच। अब इंट्रोडक्टरी स्पीच मतलब, इंट्रोडक्टरी स्पीच का मतलब है कि स्पीच का आ, मतलब जैसे बोलते हैं ना, किसी चीज़ के बारे में हम जब इंट्रोड्यूस कराते हैं, परिचय कराते हैं, स्पीच का परिचय, बोलना क्या है यहाँ पर देखो, to apprise you about the art festival, कहाँ पर थे, हाँ, to apprise you about the art festival I request the principal respected doctor Ajinkya Parakhi to deliver his introductory speech. अब देखो यहाँ पर क्या बात आ गई, मतलब कि यहाँ पर ये है कि अब मैं रिक्वेस्ट करती हूँ ये जो आर्ट फेस्टिवल पे, to apprise you about the art festival, I request, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ the principal respected doctor Ajinkya Parakhi कि वो अब यहाँ पर थोड़ा सा कुछ दो शब्द बोले, ठीक है, स्पीच मतलब थोड़ा प्रस्तावना करे, बोले वो कुछ चीज़ें। बुक रिलीज, चलो बुक रिलीज देखते हैं। अप्रेज मतलब बच्चों आप ये देख लेना, मतलब कैसा जज करना होता है, ठीक है। टू अप्रेज यू मतलब आपको ये जज करेंगे अबाउट द आर्ट फेस्टिवल, जो आर्ट फेस्टिवल होगा तो कौन कैसा प्रोग्राम किया, ये, ये प्रोग्राम कैसा हुआ, वो प्रोग्राम कैसा हुआ, ये सब के बारे में जज किया जाएगा वो, ठीक है, वही करेंगे कौन, ये हमारे जो प्रिंसिपल हैं। I request the principal respected doctor Ajinkya परार पराखी कि ये आए और डिलीवर करे क्या स्पीच, थोड़ा सा थोड़ा बहुत कुछ बोले वो। बुक रिलीज़ क्या है यहाँ पे, अब बुक का रिलीज़ होगा, ठीक, जो पर्टिकुलर बुक है ना उसी के लिए तो ये प्रोग्राम हुआ है, ठीक है। अब ये बुक रिलीज़ कैसे, friends we have prepared here a volume comprising photographs of all the beautiful and unique pieces of art which are displayed today in the auditorium. देखो फ्रेंड्स, दोस्तों, अब ये शायद से ये बात प्रिंसिपल जी बोल रहे हैं, दोस्तों हमने प्रिपेयर्ड किया है क्या, एक वॉल्यूम है क्या, here a volume comprising photographs of all the beautiful, मतलब हमने यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे चीज़ें शामिल किए हैं, बहुत सारे फोटोग्राफ्स, यूनिक चीज़ों का सुंदर सुंदर फोटोग्राफ्स भी हमने इसमें ऐड किए हैं। कंप्राइजिंग मतलब शामिल करना, ऐड कर देना उसमें, ठीक है, इंक्लूड कर देना। एंड यूनिक पीसेस, आर्ट के बहुत यूनिक पीसेस यहाँ पर हैं जो कि आज यहाँ ऑडिटोरियम में डिस्प्ले किए गए हैं, मतलब रखे गए हैं। आई बात समझ में? ऐसा ये बोल रहे हैं। They are the artistic way, बड़े ही आर्टिस्टिक हैं, मतलब बहुत क्रिएटिव हैं। वो जो चीज़ें रखी गई है ना, उसकी बात प्रिंसिपल जी बोल रहे हैं कि बड़े ही वो चीज़ें आर्टिस्टिक हैं और स्किलफुल हैं। And contributions from our students, ये सारी चीज़ें हमारे स्टूडेंट्स के द्वारा तैयार की गई हैं। तो ऐसी चीज़ें हैं, बहुत मतलब बेहतरीन चीज़ें हमारे ऑडिटोरियम में आज रखी गई हैं, डिस्प्ले की गई हैं। I request the chief guest to release this special book on this occasion and formally inaugurate the art festival. और वो बोल रहे हैं कि मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अपने चीफ गेस्ट से कि आज के दिन, आज इस शुभ मौके पर वो हमारे स्पेशल बुक को रिलीज़ करे, मतलब उसका उद्घाटन करे इस, ठीक है, मतलब उसको आज से लोग पढ़ना चालू कर दें, ठीक है, और ये फेस्टिवल का ये उद्घाटन करें। इनॉग्रेट मतलब उद्घाटन करना, जैसे कोई रिबन काटता है ना, कोई गेस्ट आता है चीफ गेस्ट, तो वही चीज़। थैंक यू सर, ठीक है। I know this has aroused, अब ध्यान देना, अराउज्ड, देखो, I know this has aroused curiosity in you to see the exhibition. After this program you can take that pleasure. I know, मैं जानता हूँ कि आपके अंदर क्यूरियोसिटी हो रही है, मतलब जिज्ञासु हो रहे हो आप लोग, जानने की उत्सुकता बढ़ रही है कि क्या ये प्रोग्राम को देखने के लिए। तो आफ्टर ये प्रोग्राम के बाद आप आनंद ले सकते हो। आफ्टर दिस प्रोग्राम मतलब आप आनंद लोगे, ठीक है, मतलब बुक पढ़ना, कैसे कैसी बुक है, क्या क्या चीज़ें रखी गई हैं ऑडिटोरियम में, ये सारी चीज़ें आपको दिखाई जाएंगी। कल्चरल प्रोग्राम, देखो बच्चों, अब इन लोग का सांस्कृतिक प्रोग्राम, कल्चरल प्रोग्राम मतलब बच्चों जैसे सांस्कृतिक प्रोग्राम, जैसे साउथ इंडिया का क्या मेन क्या म्यूज़िक है, क्या कल्चर है, नॉर्थ इंडिया का क्या है, महाराष्ट्र का क्या है, हर जगह के ये सारे जो कुछ एक क्लासिकल चीज़ें होती हैं, ठीक है, तो वो कल्चर को हम बोलते हैं कल्चरल प्रोग्राम, ठीक है। I know you all are eagerly waiting to listen to the gems of music from our school. अब ये शायद से होस्ट या शायद से प्रिंसिपल एक जो भी है, जो स्पीकर बोल रहा है, मुझे पता है कि आप लोग बहुत उत्सुक हो, बहुत उत्सुकता से मतलब आप लोग इंतज़ार कर रहे हो हमारे स्कूल के जेम्स ऑफ म्यूज़िक, मतलब बच्चे म्यूज़िक के रत्न, जेम्स मतलब रत्न होता है, तो म्यूज़िक मतलब म्यूज़िक के बेहतरीन चीज़ों को आप यहाँ पे सुनने के लिए बहुत ही उत्सुक हो, बहुत मतलब आप वेट कर रहे हो।
We know, sorry, we now invite this talented band of musicians to display their talent. हम अब इनवाइट करेंगे, मतलब हम, हम इनवाइट करते हैं किसको, टैलेंटेड बैंड म्यूजिशियन जो है वो यहाँ अपना टैलेंट यहाँ पर इसको बजाकर दिखाएंगे आप सबको। We proudly present the Taal Kacheri. <clears throat> ताल कैचरी एक <clears throat> नाम है, मतलब बोलते हैं जैसे अलग-अलग म्यूज़िक के सब नाम होते हैं ना, इस म्यूज़िक, इस संगीत का ये नाम है, उस संगीत का ये नाम है, तो ऐसे एक ये नाम है ताल काचरी, ठीक है। इसमें सब एक साथ बजते हैं सब चीज़। Sahil of standard tenth A will give a vocal rendition and the same piece will be demonstrated on different instruments. बच्चों देखो, क्लास टेन ए का साहिल नाम का जो लड़का है, वोकल रेंडिशन होगा यहाँ पे, मतलब गले से वो आवाज़ देगा, गाना गाएगा और उसका जो सुर है वो चीज़ें सेम, जो उसकी जो, जो टोन, जो उसकी राग है उसको, अ, अलग-अलग डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स में उसको बजाया जाएगा। आई बात समझ में? <clears throat> लेट्स एंजॉय द ताल काचरी। अब चलो आप इसका एंजॉय करो। वर्षा ऑन मृदंगम, वर्षा, वर्षा मृदंगम बजाएगी, विवेक ढोलक बजाएगा, जुबिन तबला बजाएगा और गोविंद घाटम बजाएगा, ठीक है। Let us have a big round of applause for the excellent demonstration. चलो अभी हम लोग कहाँ पर आ गए हैं। अप्लॉज मतलब बच्चों होता है ना वाहवाही करना, किसी को मतलब एकदम से, अ, इंस्पायर करना, ताली बजा के उसको मतलब प्रमोट करना एकदम, ठीक है। तो सुनो, हम बोलते हैं ना please give a big hand for this beautiful programme, बोलते हैं ना, वैसे यहाँ पे let us have a big round of applause for the excellent demonstration. मतलब अब वो प्रोग्राम चल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है ना, तो स्पीकर बोल रहा है कि अब आप लोग ये प्रोग्राम को मतलब वाहवाही करो, ताली बजा कर उसको उत्साह को बढ़ाओ, ठीक है। Different state display their unique identity through this respective culture. Different हल मतलब अलग-अलग स्टेट के जो, अ, चीज़ें हैं, जो कला है, कल्चर, उसको, अ, मतलब क्या करते हैं उसको, अ, यूनिक, जो, अ, उसकी यूनिक आइडेंटिटी होती है। देखो जी, हर, हर कल्चर का अपना एक यूनिक पहचान होता है। आई बात समझ में, समझ में आ रहा है आप लोग को? तो वो सब चीज़ क्या है, state display, display okay, play करता है, उस चीज़ को दिखाता है, बजाता है। Standard seven C will now give a beautiful presentation of the famous Koli dance from Maharashtra. Speaker बोलता है कि महाराष्ट्र से कोली डांस कौन, क्लास सेवन सी की, अम, कौन है वो, आ, बच्चे का नाम नहीं दिया है। Standard seven C will now, अच्छा पूरा सेवन का स्टैंडर्ड ही वो क्या करेगा, ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन होगा अभी यहाँ पे। फेमस कोली डांस है महाराष्ट्र का, अब वो आप यहाँ पे मतलब एंजॉय करोगे। व्हाट अ वंडरफुल प्रेजेंटेशन। अभी लोग सब देखे होंगे तो सब बोलेंगे वाह क्या प्रेजेंटेशन रहा। Now a light comedy play will be presented by standard nine C. अब देखो ये सब प्रोग्राम इतना हुआ, ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे नाइन सी के बच्चों द्वारा क्या किया जाएगा, थोड़ा हल्का फुल्का कॉमेडी किया जाएगा, कॉमेडी प्ले होगा, मतलब एक नाटक चलेगा यहाँ पे, ठीक है, ड्रामा होगा। I would like to request standard ninth artist to perform their play the boy comes home by A A Milne. मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड के कलाकारों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो यहाँ पर आए, अपना प्ले, इस नाम का जो प्ले है द बॉय कम्स होम, ये इस नाम का प्ले है, वो आए और ए ए मिलिन के द्वारा ये प्ले मतलब किया गया है, उसको यहाँ पर ये लोग परफॉर्म करें, ठीक है। That was indeed a fantastic performance, ये वास्तव में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस था। प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे कि बच्चों आपको पता है प्रोग्राम होने के बाद प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होता है, अ, सब लोग कैसा प्रोग्राम करते हैं उसके अकॉर्डिंग को प्राइस दिया जाता है। You are all eagerly waiting for the prize distribution, आप सब बहुत उत्सुक हो, बहुत उत्सुकता से इंतज़ार कर रहे हो प्राइस के डिस्ट्रीब्यूशन का, ठीक ठीक है, समझ में आ रहा है कि प्राइस किसको कौन सा मिलेगा। There are butterflies in your stomach, मतलब आप बहुत उतावले हो रहे हो। You will soon be relieved of your anxiety, आप बहुत जल्दी अपने उतावलेपन को शांत कर लोगे। Everyone is unique in his or her potential, हर कोई पोटेंशियल मतलब क्षमता, कैपेसिटी, हर कोई अपने, चाहे वो लड़का है लड़की है जो भी है, बहुत ही यूनिक है, ठीक है, अपने अपने कैपेसिटी के हिसाब से लोगों ने मतलब अच्छा ही परफॉर्मेंस किया था। ऑल आर टैलेंटेड, सभी टैलेंटेड हैं, ठीक है। Yes, but some do perform better and their talent needs to be appreciated. पर हाँ, उसमें से कुछ लोग थोड़ा और अच्छा किए हैं तो ज़रूरत है उनके टैलेंट को अप्रिशिएट करने की। ओके बच्चों, समझ में आ रहा है? I would now invite the chief guest to declare the prize winner and give away the prizes for the different categories of art. Thank you sir. I would now, मैं अब इनवाइट करना चाहूँगा हमारे चीफ गेस्ट को जो डिक्लेयर करेंगे प्राइज़ विनर्स को, मतलब प्राइज़ वो कौन विनर है वो प्राइज़ देंगे, और उनके डिफरेंट कैटेगरीज जो जो है आर्ट के, कि ये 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 कैटेगरी को ये मिलेगा, वो कैटेगरी को वो मिलेगा, मतलब म्यूजिशियन म्यूज़िक प्ले किया उसको ये मिलेगा, क्या क्या सबका है उस कैटेगरी के हिसाब से वो प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। ऐसा बुला के उन्होंने बोला थैंक यू सर।
Address by the chief guest. चलो चीफ गेस्ट के एड्रेस बाय द, अब चीफ गेस्ट के द्वारा आपको पता चलेगा। I would now request our illustrious, illustrious chief guest. Illustrious मतलब शानदार, splendid. I would now request our illustrious chief guest to address the audience. मतलब ऑडियंस को बताएं, बताएं क्या मैं अपने शानदार, अपने स्प्लेंडेड चीफ गेस्ट से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो आएँ और ऑडियंस को मतलब बताएं। Thank you sir, your speech has given us wonderful insights on various aspects of art and culture. मतलब धन्यवाद सर, आपका स्पीच ने हमें क्या दिया, आपके स्पीच ने हमें बहुत बहुत वंडरफुल इंसाइट्स, मतलब बच्चों डीप अंडरस्टैंडिंग जो होता है, डीप अंडरस्टैंडिंग दिया various aspects of art. Art के जो अलग अलग जो जितने क्षेत्र हैं, आर्ट के अलग अलग जो फील्ड्स हैं, उसमें डीप अंडरस्टैंडिंग मतलब गहरी सोच के बारे में आपका स्पीच ने हमें बताया, वो चीज़ मतलब हम उससे बहुत ही हम लोग को मतलब अच्छा लगा। ओके, आर्ट और कल्चर के बारे में जो भी आपने स्पीच दिया था ना, बहुत गहराई से दिया था, वो हम सबको बहुत अच्छा लगा। We are immensely grateful to you for your invaluable words of enlightenments. मतलब बच्चों यहाँ पर ये है कि हम सब आपके बहुत इमेंसली मतलब एकदम दिल से, बहुत हृदय से आप बहुत ग्रेटफुल है आपके इनवैल्यूबल वर्ड जो आपने इनलाइटमेंट्स को के बारे में, जैसे कैसे इनलाइटमेंट मतलब बच्चों वही मैंने जो दिया जलता है तो आ, एक जगह से दूसरे जगह हम कैसे उसको उजाला करते हैं, जैसे नॉलेज है, नॉलेज को हम स्प्रेड करते जाते हैं तो वो क्या है, इनलाइटमेंट करते हैं उसको हम। तो ये सब के बारे में सर आपने जो बताया वो हम आपके जो कीमती शब्द है हम सबको बहुत ही अच्छा लगा, हम बहुत ही ग्रेटफुल है, मतलब हमारे अंदर बहुत ही बहुत मतलब बहुत ग्रेटफुल है हम। वोट फॉर थैंक्स, ये सब प्रोग्राम के बाद क्या होता है, एक धन्यवाद दिया जा रहा है किसके लिए, चलो देखते हैं। Vote for thanks. Before we draw the curtain, पर्दा गिराने से पहले I take the opportunity to thank all those who have lent a helping hand to make this art festival meaningful and for the formal vote of thanks. चलो बच्चों पहले हम यहाँ तक देख लेते हैं। पर्दा गिराने से गिरने से पहले मैं एक मतलब आई टेक दी अपॉर्चुनिटी, मैं मतलब एक ये मौका ले रहा हूँ धन्यवाद बोलने का उन लोगों को जिन्होंने इस आर्ट फेस्टिवल को क्या किया, इस मीनिंगफुल आर्ट फेस्टिवल में इन्होंने बहुत मदद की, बहुत सारा काम किया। And for the formal vote of thanks, उनके लिए मतलब एक स्पेशल थैंक हम उनको कर रहे हैं। आई इनवाइट द कॉन्वेनर, मैं कॉन्वेनर को मतलब जो मैनेजर है, जो जिसने मैनेज किया सब कुछ ऑफ दिस, ये प्रोग्राम को मैनेज तो मिस शिल्पा संगानी ने किया था ना, तो मैं उनको मतलब क्या करता हूँ, invite the convener of this programme our art teacher miss Shilpa शांगानी को मैं इनवाइट करता हूँ, ठीक है, स्टेज पे या जहाँ भी, ठीक है। इतना कह के ये पर्दा गिरने से पहले उनको स्टेज पे बुलाया गया और ये ख़त्म हो जाता है। तो बच्चों आई होप आपको पसंद आया होगा हमारा वीडियो, और अगर कोई चैप्टर आपको नहीं समझ में आता है तो आप बोलोगे तो मैं उसको भी अपलोड कर दूँगी, डाल दूँगी वो वीडियो। ओके बच्चों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना बच्चों, क्योंकि अगर वो प्रेस करोगे, अगर मैं कोई वीडियो डालूंगी तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि हाँ इन्होंने कोई नया वीडियो डाला है। ओके बच्चों, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.